नमस्कार दोस्तों, Dragon fruit में बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, लेकिन उन बहुत सारी वैरायटीज़ में कुछ गिनी चुनी ऐसी वैरायटीज़ हैं जो कि बहुत ही स्पेशल हैं, जैसे कि इक्वाडोरियन पलोरा। दोस्तों, इस वैरायटी की खासियत ये है कि ये सबसे मीठी वैरायटी है, यानी कि इसका जो टेस्ट है सबसे ज़्यादा मीठा होता है। Dragon fruit का मीठा होना और उसका ग्राफ्टिंग होना, इससे बहुत ज़्यादा कुछ लिंक नहीं होता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये इनडायरेक्टली लिंक होते हैं दोस्तों। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये जो स्पेशल वैरायटीज़ हैं, इनका जो ग्रोथ रेट है ये बहुत ही स्लो रहता है। कहीं ना कहीं ये एक मुख्य कारण बन जाता है कि हमें Dragon fruit की ग्राफ्टिंग करनी पड़ती है। Dragon fruit की ग्राफ्टिंग करने का एक और सीधा फ़ायदा हमें ये मिलता है कि हमें अगर जल्दी फ्रूटिंग लेना है तो भी हम ग्राफ्टिंग करके ले सकते हैं। आज हम बात करेंगे हम ग्राफ्टिंग करने के बाद ऐसी कौन-कौन सी गलतियाँ हैं, अगर इसको हम नहीं करेंगे तो हमारा जो ग्राफ्टिंग रेट है वो बिल्कुल 100% सक्सेसफुल रहेगा। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं कि हमने ये ग्राफ्टिंग किया था, ये Dragon fruit का प्लांट, और ये ग्राफ्टिंग हो चुका है, यानी कि वो पूरा अच्छी तरीके से सेट हो चुका है, अब ये हिल नहीं रहा है। लेकिन हमने पूरा इसको देखिए साइड से छील दिया था, लेकिन नीचे से छीलना बाकी रह गया दोस्तों। तो अगर नीचे से ऐसे ग्रोथ आना स्टार्ट रहे हो जाएगा तो ये जो ऊपर से जो हमने ग्राफ्टिंग किया था वहाँ से न्यू ग्रोथ नहीं आएगी, और जब तक ऊपर से ग्राफ्टिंग पोर्शन से न्यू ग्रोथ नहीं आएगी तब तक तो हमारा ग्राफ्टिंग में कुछ फ़ायदा नहीं है। तो आप इस प्रकार से जो न्यू ग्रोथ आते हैं नीचे से, इसको बिल्कुल अच्छे से साफ कर दें, जिससे कि और फिर से नया ग्रोथ जो है नीचे से ना हो, बल्कि जो ग्राफ्टेड पोर्शन है उसके ऊपर से हो। Dragon fruit में ग्राफ्टिंग करने के बहुत सारे तरीके हैं। सबसे जो आसान तरीका है जिस पे कि हमने किया हुआ है काम, और एक तरीका है वो भी आसान है, उसमें सिर्फ बर्ड यानी कि जो उसकी आंखें होती हैं जहाँ से ये जो नया ग्रोथ आता है, बस उसी की ग्राफ्टिंग की जाती है दोस्तों। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा स्पेशलाइजेशन होना चाहिए उसके लिए। दोस्तों हम कोई भी Dragon fruit का पौधा हो ग्राफ्टिंग मुख्यतः इसलिए करते हैं क्योंकि इससे हमें दो बहुत ही खास फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला कि हमें बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं। एक छोटे से अगर हमको उसका जो लीफ मिल जाए तो हमें उस छोटी सी लीव्स का इस्तेमाल करके बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और उसका जो सबसे मुख्य हमारा उद्देश्य होता है ये होता है कि हमारे जो वैरायटीज़ होते हैं, कुछ ऐसी वैरायटीज़ हैं जिनका ग्रोथ बहुत स्लो होता है, तो इसके लिए हमें ऐसा रूट स्टॉक लेना पड़ेगा, यानी कि जिसके ऊपर ग्राफ्टिंग किया जाता है उसको रूट स्टॉक कहते हैं। तो हमें ऐसा रूट स्टॉक लेना पड़ेगा जिसका ग्रोथ पहले से बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। तो अगर अच्छी फास्ट ग्रोथ की बात करें तो उसमें से जो सी वैरायटी का Dragon fruit का वैरायटी है, ये बहुत अच्छा प्लांट है, और एक मोरक्कन रेड है। तो ये दोनों वैरायटी को मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप ग्राफ्टिंग करना चाहते हैं, क्योंकि इन दोनों जो वैरायटी हैं इनका जो ग्रोथ रेट है बहुत ही फास्ट रहता है। तो अगर आप इनमें ग्राफ्टिंग करते हो तो जो आपके प्लांट होते हैं बहुत ही फास्ट ग्रो करते हैं और आपकी कैनोपी जल्दी बनेगी, और जल्दी कैनोपी बनने का मतलब है कि जल्दी फ्रूटिंग आएगा। वैसे भी Dragon fruit को फ्रूटिंग लेने के लिए एटलीस्ट वन ईयर का टाइम तो देना ही चाहिए दोस्तों। लेकिन हाँ, अगर आप गलत टाइम में लगा रहे हैं तो मे बी एक से डेढ़ साल या दो साल भी टाइम लग सकता है, क्योंकि दोस्तों हम देख सकते हैं कि जो हमारा मई का महीना है इस समय से फ्लावरिंग आना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप अभी लगाएंगे तो अभी तो फ्रूटिंग आएगी नहीं, फ्लावरिंग आएगी नहीं, तो अगले साल फिर आपको मई में आएगा, तो एक साल आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर आप दिसंबर में लगाते हो तो फिर एक डेढ़ साल लग जाता है। तो इस प्रकार से सोचने वाली बात है दोस्तों।
इक्वाडोरियन पेलोरा के अलावा आप कोई भी वैरायटी को ग्राफ्ट कर सकते हैं। अगर आपको जल्दी फ्रूटिंग चाहिए तो हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम पोल तक लेके जाएँगे, जो हमारा Dragon fruit का प्लांट है, पोल तक लेके जाएँगे, फिर वहाँ से इसको ऊपर से कट करके ग्राफ्ट कर देंगे और जल्दी से हमारी कैनोपी बन के तैयार हो जाएगी। अब दोस्तों बारी है टिप्स देने की। Dragon fruit में आपको एक मैं आसान सा एक बहुत ही अच्छा सा टिप्स देता हूँ कि दोस्तों Dragon fruit में हम अक्सर जो जड़ें होती हैं वहाँ पर पानी देते हैं, लेकिन आपको बता दें अगर आप डेली मतलब जब फ्लावरिंग सीजन आता है, अगर किसी का Dragon fruit का पौधा है और उसमें फ्लावरिंग नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है, इसके तो दो मेथड तो हैं ही। एक मेथड तो मैंने उस पर डिटेल वीडियो बनाई है तो उसका डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक तो दे ही दूंगा। लेकिन एक और आप काम जो आसान तरीके से कर सकते हैं वो है शावरिंग। दोस्तों आप जब भी शाम में पानी देते हैं तो एक बार ज़रूर Dragon fruit के ऊपर, प्लांट के ऊपर पानी दे दें, जिससे कि जल्दी से जल्दी आपका Dragon fruit के पौधे में फ्लावरिंग आना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसा आप देखोगे ज़रूर, क्योंकि ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है और मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको ये बता रहा हूँ। जब आप Dragon fruit के पौधे के ऊपर पानी की बौछार करते हो तो इससे जो Dragon fruit में जल्दी फ्लावरिंग तो आती ही है, साथ ही Dragon fruit के पौधे में जो पानी की आपूर्ति है वो भी पूरी हो जाती है। जय जवान, जय किसान, जय हिंद।